परम सर्मानियो गुरु रूप गुरु खाल्सा सा संगजी वाहिगुरु जी का खाल्सा वाहिगुरु जी की फते सा संगजी महापुर्खादा मिलाव जीवन दे विगड़े होय रहानू एक आख दे चमकन वेच स्वार दनता है संसार वेच इस्तरादियां बहुत सारियां मिसालां विल दिया हन। ते कबीर साहब दे जीवन वेच भी अजहियां कई साखियां आओ दिया हन। के जिस्तों ए सचाई परगट होके सामने आओ दी हैं। एह जही एक साखी आज आपां सर्वन करांगे। जिथे कबीर साहब रहा करदे सान उस शेयर वेच एक नमी वेसवा आई। चड़ दी जवानी दी मुटे आर जवानी नाल मस्तानी होई होई सी। ओहो इननी सोनी सी के उस दे चमगदे मुखडे ते इनसानी निगा नई सी टेकदी। ते हर निगा नू उस दे समने चुकणा पेंदा सी। ओधा शिंगार उस दे हुसन लई सोने ते स्वागे ओली गाल सी। जड़ा भी उनू देखदा सी ओ किल्या जानदा सी। ते किसे भी था जोगा ना रेंदा पर हले ओधा हिर दा एनना मलेन नहीं सी होया। शायद जीवन दिया कुछ मजबूरिया ने उसनू हुसन दे बजार दी खिड़की वेच लेया के बठाता सी। एक दन कबीर साहब ओधी खिड़की दे सामने जाके खड़े हो गए। ते बेट बेट करके उस दे सोने मुखडे नू देखना शुरू कर दता। स्वेर दा वेडा सी ते ओह वेसवा हले बणा शिंगार के बारी वेच भी बैठी सी के पगजी भी उत्थे पहुंच गए। ओह शिकार दी पाल वेच भी बैठी सी पर परमातमा ने उस दी कल्यान करन वाला शिकार पेई दता सी। दो में एक दुजेवाल देर तक टिक टिकी लाके देख दे रहे। दो हादियां जुबाना बांद सी। अखीर वेसवादी जुबान खुली। उने वाल मारी फकीर साई उपर आ जाओ। वेसवादी अवाज सुनके कबीर जी तेजी नाड पौडियां चड़के उदे सामने जाके खड़े होगे। एक सांत महातमा नू पूरण रूप विच देखके वेसवादी हिरदे दा इनसानी जजबा कुझ थोड़ा जहा जाके आ। ओने सोचया अखीर साड़ा वेसवावादा की एही काम रह गया है के असी अमरत वेच जैर कोड़िये ते पवितर रूपानू अपवितर करके रूलन लई सोट दिये। थोड़ा चेर इस सोच वेच डूबी रेन पिछों उसने फकीर साहीं वाल अखा चोके देख्या ते प कबीर जी ने इस सवाल दा उतर अजेही मुस्कुराहट नाल दिता के जिसदे गल्त अर्थ लेके वेसवा फेर बोली तुसी मेनू प्रबुदी पक्तिवाले बंदे जाब दे हो तुसी मेरे हुसन नू देखके मेरे स्रीर नाल दो कडियां मन पर चौन लई आ गये हो मैं त अड़ा स्वागत करती हैं पर तुसी जान दे हो के इस दांत की होएगा तो अनू पता होना चाइदा है के मेरे रोम रोम विच अजेहा जहर परया होया है जेडा के तो अड़ी प्रबुदी नू डस के इस दी मौत कर दवेगा ते तो अनू इना गलियां विच रुणन बोलके केंदी मैं एक ही कह रही हैं तुसी मेरे आईदे पहले गाख हो गाख नू मोरना दुकान दारी दे असूला दे उल्ट है जम जम आओ ते इस तरह कह के उसने दूसरे कमरे विच विशे होए पढ़ंग वले इशारा कर दता ते केहा एथे राम नल बैठ जाओ पर होय की के पुत्री शब्दी कड़क दी हो ये वाज नाल ओ सैम जी गई कबीर जी कह रहे सन पुत्री मैंनू तेरे हुसन नाल कोई वास्ता नी मैं ता सिरफ उस मुसवर दी कारीगरी नू देखन वास्ते एथो तक पहुंचे हां के पहला ता एनी सुन्दर तस्वीर बनोदा है ते फिर उसनो इस तरह गांद वेच रोलन लई सुड़ दन्दा है किना कारीगर मुसवर है ओ ते नाल ही किना बेरहम भी है के जेडा हुसन राज महला वेच राजयां दी पूजा दा हक होंदा है उसनो दो दो पैसे ते विकन लई इस गंदी मोरी वेच रख दन्दा है जार जार रोन लग पई उसने कोटके कबीर जी दे पैर फाल ले ते फिर बोली जे तुसी मेन्नो अपनी पुत्री केहा है ता मेन्नो अपनी पुत्री बणा के रखो पिता जी मेन्नो इस नरक कुंड विचों कड के ले जाओ मोड़ थे कदे नी आवांगी कबीर जी उस वेस्वा नो लेके हेठा उतर आए पुत्रीया वांग उसनो कई महिने अपने कारवेच रख्या ते फिर उस दा एक चंगे सेवक नाल विया करके उसनो हमेशा लई पापा दे मारकतों रोक के उस दा कल्यान कर दता परमातमा अपने पगतां दे काम करन ली आप ओंदा है इस गल्दी गवाही एक तन्य पगत दी जीवनी विचों मिल दी है ते दूसरी पगत कबीर जी दी जीवनी विचों कबीर पगजी दी सोबा सुनके कांशी दे इर्खी लोग बड़ा ही सड़या कर दे सन ते हमेशा एक अजेह मौके दी ताड़ विच रहा कर दे सन के कदों कबीर जीनू परिशान ते बदनाम कर ये इस तरह समा बीदा गया ओना लई अजेहा मौका आही गया जदो कबीर जी दे कार विच अथ तंगी सी ते रात नू चूला भी गर्म नहीं सी होया कर दा ता ओना नू एक शरार्त सुझी के शैर विच रोड़ा पाईए के कबीर जी सारे लोकानू पक्या होया पोजन दे रहे हन इस तरह सोच के उना ने सारे शैर विच रोड़ा पाज़ता के कबीर जी सारे लोकानू पक्या होया पोजन दा लंगर वाण रहे हन हार एकनू टाइटाई सेर मठ्याई मिलेगी ते इस मकसद लई ओना ने इर्खी सजन पुर्शावलों शैर विच टंडोरा भी पटवाज़ता ते नाले हो आपस विच एक अपामारा लगपए के बड़ा अकड़ा फिर्दासी होन देखांगे इस जुलाहे नू जो दो इस इस दी इज़त एथे किस तरा मिटी वेच मिल दी है ए सारी शरारत दा कबीर जी ते लोई जी नू कोई पता नहीं सी ते अचानक ही जद सैंकड़े आदमिया ने कबीर जी दी जैजाकार बोल दे होए उस दे कर दे सामने पंगत लोनी शुरू कीती ता कबीर जी नू इस श कोण की हो सकदा सी खान नू ता पहला ही कारवे चाटा नहीं सी एनिया संगतानू पक्या होया पोजन ते टाइटाई सेर मठ्याई जी प्रती कितों देनी सी कबीर जी ने लोई नाल सला किती ते दो में जने चोप चाप करों खिसक के नगरतों दूर एक खोले वेच जा के जादे हे लोग मंदा चंगा बोल के खेंड़ पन जान गे ता रात पईनू आपां वापस आ जावांगे पर करवेच होर ही खेड वर्त गई पंगता हले पूरी तरह लगिया नहीं संग के मठ्याई वर्ती जान लगी फिर वर्तों वाला भी कोई होर नहीं सी सगो आप पर पर के वर्ताई जा रहा सी ते लोग उस दी जै जाकार बलोँदे जा रहे सा ते चोडियां पर पर के वापस जा रहे सा खेड उल्टी पई देखके शिरार्ट करनवाले इर्खी बंदे हैरान हो गए कि एक ही हो रहा है असी था ए समझ के इस नाटक दी रचना किती सी के इस जुलाहे दी इज़त मिटी वेच रोल दी देखके बड़े खोश हो वांगे पर एथे ता सगो उल्टी इज़त वद रही है ओह एक दुझे नाल मू नाल मू जोड के पुछ रहे सन के राती ता इस दे कारचूला भी गर्म नहीं सी होया ते सवेरे इना कोज कितों आ गया ओ ए नहीं सी जान दे के कबीर अपने रामदा हो ही नहीं चुक्या उसनों अपना बणावी चुक्या है एदर इस तरह खुले पंडारे वर्त रहे सन ते ओधर कबीर सहाब ते लोई शेरों दूर खुले विच बैठे सोच रहे सन के ओना दे पिछों ओना दे कार की बिती हो इस तरह लोग की चंगा मंदा बोल दे वापस गए होन गे ओ कुसर मुसर कर रहे सन के खिलियां मार दी ते कबीर जी दी जैजाकार बलों दी एक पार्टी ओथों दी लगी कबीर जी दे कन खड़े हो गे ते जादोना ने अपनी जैजाकार सुनी ता सब कुछ समय गे फिर भी तसली करन लई बार निकले ते उस दी पार्टी दे आदम्यानों पुछन लगे क्यों वही की गल है तुसी कबीर दी जैजाकार क्यों बला रहे हो ते नू पता नहीं इस तरह करके ओना वेचों एक बंदा बोलेया उत्तर सुनन तो पहला ही ओना वेचों एक होर बोल पय पलिया लोका एथे केओ पुखापणा बैठा हैं ते नू नहीं पता के कबीर शाहव दे कार मठयाई दा लंगर लगा होया है ते टाइटाई सेर पकी मठयाई ओ तो हारे कनू मेल रही है एस तरह अना सार्या ने कबीर जी तो ल्यांदी होई मठयाई दखाई ते केहा तू ये लोके ओहो आगे हन, ते मठ्याई वंड रहे हन, लोई जी ने हरानगी नाल पुछया, कौन जी, कौन आगे हन, कबीर जी ने हसके उत्तर दिता, होर किसने आणा सी, ओ सडे राम जी काराई होई हन, ते टाइटाई सेर मठ्याई वंड रहे हन, दो में बड़ी हरानी नाल, ते कुझ खुशी नाल, वाहो दाही, अपने करवल पजे, जादो हो थे पहुंचे, ता हले भी पंडारा, जोरा शोरा नाल, वर त्रे आसी, सामने कबीर जी खड़े, वरता रहे सन, एह देखे लोई नू, होर भी हरानी हो गई, पर कबीर जी कोई हरान नहीं सी होए, मूँ सेर लपेटी, उस थांते पोज गए, वरतावे कबीर जी मुस्कराए, बारों फड़के उसनों अंदर ले गए, मठाई दे अतोट पंडार दखाके केहा, पगता, वरताई चल दिल खोल के, एह नहीं जे मुकणा, फिर बोले, पाई इनना सारा काम तांसी नहीं कर सकदे, होनसी चल दे हां, ते तुसी अपना काम समबलो, एक एक कबीर जी नू, उना नेक कुटवी गलवकडी विच लेलेया, ते कबीर जी दियां प्रभू मिलनी दी मस्ती नाड, अखा मीटियां गईयां, ते जदों खोलीयां, ता ओहो उत्थे आप ही सन, उना दे शिरी राम जी जा चुके सन, फिर हो रात तक, खुले पंडारे वरतों दे रहे, ते अपनी जैजाकार सुन दे रहे, लोग निहाल होके जान दे रहे, ते शरार्त करन वले, शैतान सजन पुर्ष सड़ दे रहे, सो सा संगत जी, जड़े परमात्मा विच पूरण शर्दा रख दे हन, ओना दे कम परमात्मा आप करदा है, इसलि ते अपने गुरुआं विच पक्की शर्दा रखनी चाईदी है, फिर सारे कम सै सुबा हुंदे जान दे हन, आपां कई वरी डोल जान दे हां, आपनों डोलनानी चाईदा, जोदो कोई दोख तकलीफ अपने ते पेंदी है, ता असी परमात्मा नों पोल जान दे हां, ते एक अलती यसी कदे नी करनी, दोख होवे चाहे सोख होवे, उसनों हमेशा याद करना चाईदा है, फिर परमात्मा खोश रंदा है, ते साड़े कम सवार दंदा है, होन्या पुला चुका दी, खेमा बक्षनी जी, दासनों आगया देओ, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहि